हेलो दोस्तों, welcome to SVC classes. मैं हूं सुमित वर्मा। अगर आप लोग नर्सिंग फर्जीवाड़े से जुड़ी हुई किसी अपडेट के लिए यहां तक पहुंचे हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। मैं आपको बताने जा रहा हूं नर्सिंग फर्जीवाड़े से जुड़ी हुई एक अपडेट जो कि हाई कोर्ट से आई है। हाई कोर्ट ने एक कमेटी बनाई है और वो कमेटी क्या करेगी, जो दोषी पाए गए कॉलेजेस हैं उन पर कार्रवाई करने के लिए ये कमेटी बनाई गई है। ये कमेटी देखेगी कि जिन कॉलेजेस कॉलेजेस में सुधारात्मक कार्रवाई कार्रवाई की जानी है वो ठीक से हो रही है या नहीं, जुर्माना किन पर लगना है, कितना लगना है, किस प्रकार से कार्रवाई होगी, उन कॉलेजेस में पढ़ने वाले बच्चों का क्या होगा, ये सारा कुछ देखने का काम इस कमेटी का होगा। तो चलिए हम लोग चलते हैं उस न्यूज़ आर्टिकल पर और देख लेते हैं कि क्या कुछ है अपडेट, कौन है उस कमेटी में और ये कमेटी आखिर क्या करने वाली है। तो ये है वो आर्टिकल जिसमें बनाई गई कमेटी से संबंधित जानकारी है। सीबीआई को बचे हुए कॉलेजों की जांच के लिए तीन महीने का समय दिया गया है। मतलब जिन कॉलेजेस की जांच अब तक नहीं हो पाई है उनकी भी जांच होगी और तीन महीने के अंदर ये जांच होगी। सीबीआई को तीन महीने का टाइम मिला है। इसके अलावा नर्सिंग कॉलेज फर्जीवाड़े में हाई कोर्ट ने एक कमेटी बनाई है, फैकल्टी डुप्लीकेसी पर एक लाख का जुर्माना तय किया है। इसके डिटेल पर अगर चले हम तो नर्सिंग कॉलेज फर्जीवाड़े में कॉलेजों पर कार्रवाई के लिए हाई कोर्ट ने रिटायर्ड जस्टिस आर के आर के की अध्यक्षता में कमेटी बनाई है। जी हाँ, इस कमेटी के अध्यक्ष होंगे आर के, जस्टिस आर के की अध्यक्षता में एक कमेटी बनी है। जस्टिस संजय द्विवेदी और जस्टिस ए के पालीवाल की विशेष खंडपीठ ने कमेटी को दायित्व भी सौंपे हैं। इसके अलावा हाईकोर्ट ने स्पष्ट कहा है कि जो कॉलेज अयोग्य पाए गए हैं उन्हें बख्शा न जाए। यहाँ स्पष्ट निर्देश है कि जो दोषी पाए गए कॉलेजेस हैं उन्हें बिल्कुल किसी कीमत पर नहीं बख्शना है, उन्हें उसका सज़ा, उसका जो भी दंड है वो अवश्य मिलेगा। कोर्ट ने तीन से अधिक फैकल्टी डुप्लीकेसी होने पर प्रति फैकल्टी एक एक लाख रुपए का जुर्माना तय किया है। इसके साथ मामले पर अगली सुनवाई 22 फरवरी को होगी। वहीं सीबीआई को बाकी कॉलेजेस की जांच के लिए तीन माह का समय दिया गया है। कमेटी में आईएएस राधेश्याम जुलानिया और इंदिरा गांधी नेशनल ट्राइबल विश्वविद्यालय अमरकंटक के कुलपति सदस्य होंगे। समिति को क्या-क्या जिम्मा दिया गया है, तो अगर हम समिति की जिम्मेदारियों की बात करें तो सीबीआई जांच में जिन चौहत्तर कॉलेजेस में कमियां मिली हैं, जिन चौहत्तर कॉलेजेस को दोषी पाया गया है, उनके संबंध में कार्रवाई करना है, कमियों को सुधारने के लिए कॉलेजेस को समय देना और की गई कमी की पूर्ति की पुष्टि करना, छात्रों को अन्य कॉलेजों में स्थानांतरित करने की योजना बनाना, कमी पूर्ति न करने वाले कॉलेजों को तत्काल बंद करना। जी हाँ, स्पष्ट निर्देश हैं कि सबसे पहले तो जिन कॉलेजेस में कमियां पाई गई हैं उनकी कमियों को दूर करने के लिए कितना समय देना है वो तय करना, फिर ये देखना कि वो कमियां दूर की गई या नहीं की गई उसकी पुष्टि करना, अगर कमियों को दूर नहीं किया जाता है तो उन कॉलेजेस को तत्काल प्रभाव से बंद करने का भी निर्देश है।
साथ ही जो छात्र उन कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं उनके भविष्य को सुरक्षित रखने के लिए उन बच्चों को, उन स्टूडेंट्स को कैसे दूसरे कॉलेजेस में स्थानांतरित करना है उसकी योजना बनाने का काम भी इसी समिति का होगा। तो कुल मिलाकर प्लान ये है कि दोषी पाए गए कॉलेजेस को बंद किया जाएगा और वहाँ पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को दूसरे कॉलेजेस में स्थानांतरित किया जाएगा। साथ ही दंड स्वरूप जो भी जुर्माना लगाना है वो भी उन कॉलेजेस पर लगेगा। जहाँ सुधार करवा कर कॉलेजेस को जारी रखा जा सकता है वहाँ सुधारात्मक कार्रवाई करवाई जाएगी, उसकी पुष्टि की जाएगी सुधार वास्तव में हुए या नहीं। और साथ ही और कुछ नए अपडेट आज की सुनवाई मतलब 22 फरवरी की सुनवाई में कुछ चीज़ें सामने आ जाएंगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारा साथ बना रहे, इसके लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और भी स्टूडेंट्स के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए अपडेट या एजुकेशनल वीडियो में।